तो ब्रेकफस्ट करने के बाद हम लोग चट प्या के थोड़े से बबल्स फुल आ रहे हैं और उसके बाद हम निकल चुके हैं अब डेली के लिए तो अभी हम लोग चेक आउट कर चुके हैं और अब हम जा रहे हैं वापस टेली और ये ट्रिप बहुत ही अच्छा था दो स्नो फॉल नहीं हुई बट फिर भी हमने बहुत ज़्यादा एंजोए किया क्योंकि जिस रिजॉर्ट में हम रुखे हुए थे वहां पर फिसिलिटी बहुत अच्छी थी और विव बहुत ही अच्छा था और अलन अल इट वस शॉर्ट ट्रिप बट वेरी वेरी इंजोएबल और ये वेरी अच्छी थी और विद यू इन दे कमिंग वीडियो तो स्टे तून्ड आना है चलो तुमा जो और रैपर ऐसे मत फैंको ना इक तंडा थंडा रिफ्रेशिंग सा गंडे का जूस आइड लाइक चाट ने गजूस वादियां मेरा दूस यह कितने का है आई अर बहुत महिंग लगा भीया कितना थोड़ा बहुत कम करते होगे डॉट में और कॉन कॉन से यह अब हमने आगे जाना है यह खालो वेजिटेबल वाली कि अ कि अ कि अ कि अ तो यह है फ्रेश किन्नू जूस जो कि हमने अभी अभी निकल वाया और बहुत ही टेस्टी है यह यहां से हम लेंगे कुछ फ्रूट कॉंसेंट्रेट्स मॉक्टेल्स वगरा बनाने के लिए और यह ना रस्ते में एक पार्क आया था यह तो मैंने पहली बार ही नोटिस के अशादर भी बना होगा और हमने सोचा थोड़ी देर यहां रुक के चिल करते हैं फोटोग्राफी वगरा करते हैं और बहुत ही अच्छी लोकेशन पर बना हुआ है यह और अच्छा लग रहा था मतलब मजा आया यहां पर भी थोड़ा सा लेकिन टाइम कम था तो हम थोड़ी देर के लिए ही रु कर रहे थे और थोड़ी देर के लिए हॉल्ट ले रहे थे फोटोग्राफी कर रहे थे काफी अच्छी जगे थी यह हुग नहीं प्रूब गाहे थे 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 दोड़ी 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 से सीडियों से? नहीं, यहां पे ऐसे ही उपर चलते है ना? लगजेगी, आजो मैं आ रही हूँ, आने की तुरह किया समें अजो आजो अजो आजो तो अब आपाँ पहुँच गया हैं सिटिव्टी डाबा पे और 6.30 हो चुके हैं तो हमने सुचा आज अज अर्ली डिनर कर लेते हैं मैंने और अडर किया है सरसों का साग और मकी की रोटी फाइनली बहुत ही टेस्टी बना हुआ अब खूब सारा बटर वटर लगा के बनाया है इन्होंने और साथ में हमने ओडर किये है राजमा चावल, दाल और रोटी अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल जरूर सब्सक्राइब कर ले ना और बहुत इंट्रस्टिंग वीडियो में लेके आने वाली हूँ